तो किसानों की एंट्री को लेकर दिल्ली के बॉर्डर्स पर सुरक्षा का जो पहरा है वो कड़ा कर दिया गया। किसानों की नो एंट्री के बाद समर्थन में उतरे हैं वकील। दिल्ली में किसानों के समर्थन में वकील अब धरना प्रदर्शन करेंगे। तीस हजारी कोर्ट में किसानों के समर्थन में एकजुट होंगे वकील। बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, जो आपको बताते चले कि अब किसानों का समर्थन करते हुए वकील नजर आएंगे। किसानों के समर्थन में वकील उतर चुके हैं। साथ ही आपको बताते चले तीस हजारी कोर्ट के जो वकील हैं वो दिल्ली में प्रदर्शन करते हुए दिखाई देंगे। तो बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां दिल्ली में किसानों के समर्थन में वकील अब धरना प्रदर्शन करेंगे। तीस हजारी कोर्ट में किसानों के समर्थन में एकजुट होंगे वकील। किसानों की एंट्री को लेकर दिल्ली के बॉर्डर्स पर सुरक्षा के जो पहरे हैं वो कड़े रखे गए, कड़ी सुरक्षा यहां पर रखी गई। किसानों की एंट्री को लेकर दिल्ली के बॉर्डर्स पर सुरक्षा का जो पहरा है वो कड़ा रखा गया। बात अगर हम दिल्ली या फिर हरियाणा दोनों की करें तो हर छोटे बड़े बॉर्डर्स को पूरी तरीके से सील किया गया, कई लेयर्स में बैरिकेडिंग की गई है और यहाँ पर जगह जगह पर नाकेबंदी भी की गई है, जिसके चलते भारी जाम का सामना भी करना पड़ रहा है, लोगों को परेशानियां उठानी पड़ रही है। लेकिन अब आपको बताते चले कि अब वकील भी किसानों के समर्थन में उतर चुके हैं। तीस हजारी कोर्ट में एकजुट होंगे, उसके बाद यहाँ प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे। तो इस वक्त की बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। किसानों की एंट्री को लेकर दिल्ली के बॉर्डर्स पर सुरक्षा का ये कड़ा पहरा देखने को मिल रहा है। किसानों की नो एंट्री के बाद समर्थन में अब वकील भी उतर चुके हैं और दिल्ली में समर्थन, किसानों के समर्थन में जो वकील है वो अब धरना प्रदर्शन करेंगे। साथ ही तीस हजारी कोर्ट में किसानों के समर्थन में एकजुट होंगे वकील, इसके बाद प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि अब किसानों का समर्थन करते हुए जो वकील है वो भी नजर आएंगे। भारी रोष किसानों में देखने को मिल रहा है, जहां किसान लगातार दिल्ली कूच के लिए यहां पर प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। जगह जगह पर बैरिकेडिंग्स भी की गई हैं और आपको बताते चले कि पुलिस का जो पहरा है वो भी काफी ज्यादा कड़ा रखा गया है, सुरक्षा के पूरे इंतजामात रखे गए हैं। फिलहाल इस पर और ज्यादा जानकारी ले लेते हैं, हमारे साथ हमारे सहयोगी रिया लाइव जुड़ी हुई हैं। रिया, क्या कुछ अपडेट मिल पा रहे हैं, जहां एक तरफ किसान दिल्ली कूच के लिए लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी जिद पर अड़े हुए, तो दूसरी तरफ किसानों के समर्थन में अब वकील उतर चुके हैं।
जी बिल्कुल, देखिए जयपाल, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि किसान प्रदर्शन को लेकर लगातार तीन दिन हो चुके हैं और दिल्ली के तमाम ऐसे बॉर्डर्स हैं जहां पर लगातार सुरक्षा का जो पहरा है वो दिन प्रतिदिन और भी ज़्यादा कड़ा होता जा रहा है। हालांकि इस पहरे की वजह से दिल्ली में जाम की स्थिति जो है वो भी देखने को मिल रही है। लेकिन कहीं ना कहीं पर किसानों का दिल्ली में कूच को लेकर अगर बात करें तो आ, कई जनों में ऐसा है कि नाराज़गी भी जाहिर की जा रही है, लेकिन वहीं पर किसानों को कई तरफ से समर्थन भी मिल रहा है। और उसी को देखते हुए आज दिल्ली के तीस हजारी कोर्ट में लगभग बारह बजे के आसपास में आ, कुछ वकील हैं जिनके माध्यम से एकजुट होकर किसानों के समर्थन में एक प्रदर्शन किया जाएगा और उस प्रदर्शन के माध्यम से जो किसानों की अपील है उनको रखने का काम किया जाएगा। क्योंकि इससे पहले भी जब प्रदर्शन 2020 और 2021 तक चला था तो उस टाइम पर भी तीस हजारी कोर्ट में बहुत सारे ऐसे वकील थे जिन्होंने किसानों के समर्थन में अपनी बात को रखा था और वही वकील जो है दोबारा से किसानों के समर्थन में अपनी बातों को रखना चाहते हैं, जिसे लेकर लगभग 12 बजे के आसपास में प्रदर्शन के माध्यम से उनकी जो मांगे हैं तमाम उनको रखने वाले हैं। हालाँकि जिस तरीके से अगर वकीलों के समर्थन की बात करें और किसानों को लेकर क्यों किया जा रहा है, क्योंकि किसानों का एक तरीके से मिला जुला स्वरूप जो है वो वकीलों के साथ में देखने को मिल रहा है, जहाँ पर किसान के कई सारे ऐसे बड़े नेता हैं जो कि लगातार वकीलों के टच में रहे हैं और उन्होंने अपनी बातों को बताया है, जिसमें कि किसान लगातार कानून की बात कर रहे हैं कि एमएसपी को लेकर यानी कि न्यूनतम समर्थन जो मूल्य है उसको लेकर उनकी मांग है, जिस पर कि वैचारिक तौर पर सरकार को उस पर कोई ना कोई कार्य करना चाहिए। और वहीं पर जो ऋण माफी है यानी कि जो किसानों ने मुआवजा लिया था उस एक बड़ी जानकारी के तहत उसे भी माफ करना चाहिए। तमाम ऐसी जो मांगे हैं जो कि किसानों ने पहले भी अपने प्रदर्शन के मद्देनजर जो है रखी थी, उन पर कहीं ना कहीं पर विचार विमर्श जिस तरीके से केंद्र सरकार की तमाम बैठकों में हो रहा है उस पर किसानों ने पूरी तरीके से संतुष्टि जाहिर नहीं की है, इसीलिए वो प्रदर्शन का आह्वान इस बार फिर से करना चाहते हैं। हालाँकि अब ये देखना होगा कि आखिर जो वकील है वो किस तरीके से अपनी बातों को किसानों के जरिए रखेंगे, क्योंकि प्रदर्शन का आह्वान उन्होंने भी कर दिया है। वहां जहाँ तक कि हम देखें कि अभी किसानों के समर्थन में हालाँकि जहां जहां पर जो भी सीमाएं रही हैं वहां पर मौजूदा दुकानें हों या फिर जो स्थानीय हों या फिर आसपास में जो भी फैक्ट्री वाले इलाके हैं, क्योंकि हमने देखा है कि किसान समर्थन में टिकरी बॉर्डर एक ऐसा एरिया है जो कि पूरी तरीके से इंडस्ट्रियल है, यानी कि वहां पर जो कार्य होता है वो व्यापारिक तौर पर होता है, लेकिन जब व्यापारियों से बातचीत की जाती है तो वो किसानों का समर्थन करते हैं, क्योंकि उनका ये कहना है कि उन्होंने लंबा समय जो है वो किसानों के साथ में टिकरी बॉर्डर हो या फिर जो अलग-अलग सीमाएं हैं वहां पर कहीं ना कहीं पर बातचीत के जरिए या फिर उनको सुनते हुए बिताया है। तो उन्हें ऐसा लगता है कि किसान मजबूरन जो है वो दिल्ली में कूच करके और अपने प्रदर्शन के माध्यम से उन्हें मजबूरन बार-बार सरकार के सामने आना पड़ता है। तो केंद्र सरकार को चाहिए कि वो उनसे एक बतौर रूप से जिस तरीके से वो चाहते हैं मीटिंग करें और मीटिंग के बाद जिस तरीके की मांग उनकी की जा रही है उस पर एक अच्छा और सटीक जो विचार विमर्श है वो किया जाना चाहिए, क्योंकि किसानों के लिए जो भी सरकार ने अभी तक उसके अंदर जो भी संशोधन या फिर जो भी अमेंडमेंट किया है वो उससे पूरी तरीके से संतुष्ट नहीं है, इसलिए वो बार बार मजबूर हो जाते हैं कि उन्हें इस तरीके के प्रदर्शन का आह्वान करना पड़ता है। तो ये आप साफ कह सकती हैं कि इस वक्त किसानों के साथ में ना सिर्फ स्थानीय बल्कि जो व्यापारी हैं वो भी किसी ना किसी स्तर पर उनके समर्थन में आते नजर आ रहे हैं और अब एक वकीलों का जो पूरा एक समर्थन है वो भी किसानों को मिल रहा है।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं वकीलों का समर्थन भी मिल रहा है, लेकिन बहुत से लोगों को परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। फिलहाल तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया।